प्रिष्ठ संख्या 25 पंचमह पाठाह पंडिता रमाबाई संस्कृत की विदोशी रमाबाई के बारे में इस पाठ में विवरण दिया गया है स्त्री शिक्षा क्षेत्रे अग्रगण्या पंडिता रमाबाई अश्टा दश शताबदे अश्ट पंचा शत्तमे ख्रिष्टाबदे जन्म अलभत तस्याह पिता अनन्त शास्त्री डोंगरे माताच लक्ष्मिबाई आस्ताम तस्मिन काले स्त्री शिक्षाया हस्थितिही चेंतनिया आसीत स्त्रेणाम क्रिते संस्कृत सिक्षणम प्रायह प्रचलितम नासीत किन्तु डोंगरे रूढि बद्धाम धारणाम परित्यज्य स्वपत्नेम संस्कृतम अध्यापयत एतदर्थम सह समाजस्य प्रतारणाम अपी आसहत अनंतरम रमा अपी स्वमातुहु संस्कृत शिक्षाम प्राप्तवती कालक्रमेन रमायाह पिता विपन्नह संजातह। तस्याह पितरव जेष्ठा भगिनीच दुरुभिक्षपीडिताह दिवंगताह। तदनंतरम रमा स्वजेष्ठ भ्रात्रासह पद्भ्याम समग्रम भारतम अप्रमत। ब्रह्मन क्रमे सा कोलकताम प्राप्ता संस्कृत वैदुशेण सा तत्र पंडिता सरस्वती चेती उपाधिभ्याम विपूशिता। तत्रेव सा ब्रह्म समाजेन प्रभाविता वेदाध्यनम अकरोत। पस्चात सा स्त्रीनाम क्रिते वेदाधिनाम शास्त्रानाम शिक्षाये अंदोलनम प्रारप्धवती। अश्टादश शताब्दे अशीती तमे खृष्टाब्दे सा विपिन बिहारी दासेन सह बाकीपूर न्यायाले विवाहम अकरोत। सार्धैक वर्षात अनंतरम तस्याह पतिही दिवंगतह। तदनंतरम सा पुत्या मनुरमया सह जन्मभूमिम महाराष्ट्रम प्रत्यागच्छत। नारी नाम सम्मानाय शिक्षा येच्च सा स्वकियं जीवनं अरपितवती। हंटर शिक्षा आयोगस्य समक्षम नारी शिक्षा विशये सा स्वमतम प्रस्तुतवती। सा उच्च शिक्षार्थम इंग्लेंड देशम गतवती। तत्र इसाई धर्मस्य स्त्री विशयकेही उत्तम विचारेही प्रभाविता जाता। प्रिष्ठ संख्या शिबीस। इंग्लेंड देशात रमाबाई अमेरिका देशम अगच्छत। तत्र सा भारत अस्य विधवा स्त्रेणाम सहयतार्थम अर्थ संचयम अकरोत। शारदा सदनम अस्थापयत। अस्मिन आश्रमी नि सहायाह स्त्रियह निवसंतिस्म। तत्र स्त्रियह मुद्रण टंकन काष्ठ कलादिनांच प्रशिक्षणम अपी लभंतिस्म। परम इदम सदनम पुणे नगरे स्थानांत्रितम जातम। ततह पुणे नगरस्य समीपे केडगाव स्थाने मुक्ति मिशन नाम संस्थानम तया स्थापितम। अत्र अधुना अपी निराश्रिताह स्त्रियह स सम्मानम जीवनम यापयंति। उनविंश शताप्दे द्वाविंशती तमे क्रिष्टाप्दे रमाबाई महोदयायाह निधनम अभवत। सा देश विदेशानाम अनेकासु भाशासु निपुना आसीत। समाज सेवायाह अतिरिक्तं लेखनक्षेत्रे अपी तस्याह महत्वपूर्णं अवदानं अस्ति। स्त्रीधार्म नीति हाई कास्ट हिंदु विमेन इति तस्याह प्रसिद्धं रचनाद्वयं वर्तति।